हेलो गाइज वेलकाम बेक टो माई चैनल टेख मश्टतो इस वीडियो मैं मैं आपको बताने जा रहा हूँ की थ्री स्मार्टफोन बेस्ट थ्री बेस्ट स्मार्टफोन अंडर 20,000 चलिए शुरू करते हैं तो गाइज सबसे पहले आपको गूगल क्रोम खोल लेना है गाइज फटि खोल passage तो गाइज गूगल क्रोम खोल लेते हैं तो गैस मैंने गूगल क्रोम खोल दिया है तो आपको सश नहीं करना है क्योंकि मैंने अरी mund All precis कर अब दिये है आप देख सकते हैं जो थर्ड नमबर पे अंस्मार्फोन РЕस्लेस मैं करा आप बेस्ट शन्मार्फोन इDRacies आप देख सकते हैं इसकी बहुत बड़ी डिस्क ले आ जाती है और यह 6GB RAM और 128GB के साथ आती है और गाइज इसका दूसरा वेरियन भी है 4GB और 64GB स्टोरेज तो गाइज हमने भी स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं तो गाइज आप देख सकते हैं इसके लेंस भी बहुत अच्छा है 48MP ब्लस 22MP ब्लस 2MP ब्लस 2MP ब्लस 2MP ब्लस 2MP आपको चार कैमेरा मिल जाता है और 16MP का फ्रंट कैमेरा और आपको 6.6 फां फां इंच की डिस्प्लेय मिल जाती है 6.4 इंच के मिलती है तो गाइज आपको पसंद आया तो आप यह ले सकते हैं तो आभ हम चलते हैं 2MP स्मार्टफोन पे तो चलिया है भी हम चुरू करते हैं सेकन्ड नंबर के स्मार्टफोन से जो सेकेन्ड नंबर में स्मार्टफोन हमारा आता है वह स्मार्टफोन हमारा रेड्मी नो 10 प्रो तो गाइज रेड्मी नो 10 प्रो आपने बहुत सुना होगा यह स्मार्टपून आता है 17,999 में 17,000 मैंने समसंग के बारे में चीज बताना बूल गया कि यह आता है 21,000 वारे वीडियो का टाइटल है कि बेच फोन संदर 20,000 तो गाइज अगर आप 1000 रुपी आती है गाइज और 64GB का स्टोरेज है और आपको अवेलेबल हो जाएगा और आमोल डिस्प्लेइ 6.67 इंचेस का और 64 मेगापिक्सल का कैमेरा और 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमेरा तो चलिए आभी हम चलते हैं थर्ड नंबर पे थर्ड नंबर पे जो मैंने रख फर्स नं साइबर ब्लैक इसका नाम है बस कलर है आप कौन सा भी कलर चूज कर सकते है तो इसकी जो प्राइजिंग है वह 17,000 के आसपास तो 6GB RAM 128GB में अवेलेबल भी हो जाता है यह फोन और यह फोन बहुत अच्छा है और यह 16.43 इंचेस में अवेलेबल हो जाता है 128GB Android 10 मेल जाता है तो GUYS मैं इसकी दो cognition आप सकते है विडियो पॉस्टर के आपको बढ़ना है तो आज की वीडियो यह थी अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया एडग गडिजी अगर अभड़ इस वीडियो का अपने like नहीं किया तो like कर दीजिये कि खा algorithm कीजिये का next वीडिय बाइ बाइ बाइ